हेले बबस्तों मैं सोनीका और आज मैं आपको बताऊंगी कि रिलेशन्शिप में आने के लिए लड़किया अपने की नंगों का अस्तमाल करती हैं तो आज के वीडियो सी रॉपिट पर हैं क्योंकि दोस्तों देखो कुछ लड़किया ऐसे होते हैं जो लड़कियों के हिंट इशारों को बहुत अच्छे से समझ जाते हैं कि इसली पूंके साथ रिलेशन्शिप करने के लिए तयार भी हो जाते हैं और कुछ लड़किया ऐसे होते हैं जिने सक्त लॉंडा भी कहा जात करते हैं जो आज में आपको बताने वाली हूँ तो आई वीडियो है तो दोस्तों के नए ओर पर लिजाएं आतार पार्ट है जिसे लड़कियों उस टाइम पर एक तरह से ब्रह्मास के तौर पर यूज़ करती है जब सारे तरीके उनके फेल हो जाते हैं जी है दोस्तों अगर कोई लड़का है जिने वह पसंद कर रहे हैं उनके साथ लिशिप करना चाहरे हैं तो वह उस लड़के का ध्यान की तरफ घीचने के लिए उस लड़के के सामने इसके पोस्ते कि उनकोशना रहे है gonna लड्क बार के बीक ऐसा बॉड़ी पार्ट इस तवाल लड़के करती हैं जब वो किसी लड़की को यह रिलाइज करवाना जाती है कि वह पसंद करने लगी है जैसे कि लड़के को दिखाते हुए अपनी हाथों की कुछ अक्टिविटी करना या हाथों से इशारे करना या बा हाटों से भी लड़क्यां किसी भी लड़के का ध्यान अपणे तरफ खीछने के लिए इस हैं तरीके से फृस सिर्ने बालों की इदया के बारे में तो इस भी बालों के भी पीछे करना इसका लेवाड़ में ऄंटीयाता हैं ल disrespect कWh apare जयस्की Seems बालों से खेलना या फ्लिक्स यानि की लेयर को है उसे बनाना इस तरीके से लड़कियां यह जताती है कि वह उनमें इंट्रस्टेट है उनके साथ लेशंशिप करना चाहते हैं इसके अगली बॉड़ी पार्ट की बात करें वह है आइस यानि की आखे दोस्तों देखो आखों आखों में तो बहुत कुछ हो जाता है तो इसलिए लड़कियां जो हैं आखों के सरी भी लड़कों को बताने की कोशिश करती हैं कि वह उन्हें पसंद करने लगी हैं लगतार लड़कों को देखना और सड़ली आई कॉन्टक जो क्लोस कर देना या आखे बंद कर लेना को उनमें इंट्रस्टेट हैं उनके साथ लेशन्शिप करना चाहते हैं तो दोस्तों यह लड़कियों को ऐसे बॉड़ी पार्ट हैं जिसका समय लड़कियां रिलेशन्शिप में आने के लिए जरूर करती हैं तो दोस्तों आज के वीडियों देखने के बाद आपको पता आपके साथ लेंगे